Hello friends, welcome to MRK study. देखिए इस वीडियो में हम बात करेंगे metrology की, ठीक है। metrology हम देखेंगे इसमें, और metrology में हम कर रहे थे, तीसरा वीडियो है ये, जिसमें हम लिमिट फिट टॉलरेंस वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ डेफिनेशन है, मैं आपको देखो मैंने आपको करवा दिया है, बेसिक साइज नॉर्मल साइज़ की वीडियो करा दी है, क्या होता है डिटेल में समझाया था। बाकी दूसरा वीडियो मैंने एक टॉलरेंस का कराया था, जिसमें टॉलरेंस क्या होता है उसका क्वेश्चन भी कराया था। आज कुछ डेफिनेशन है वो भी क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे कुछ आपको फिगर दिख रहा होगा, कुछ अजीब सा, इसको थोड़ा समझना, ठीक है, बहुत ज़रूरी है। और ये होल है, ये शाफ्ट है, अभी हम समझेंगे और चीज़ें हम क्लियर करेंगे। देखो आपको मैं क्लियर बता दूं, देखो हम सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे, देखो सबसे पहले हम देखेंगे कुछ डेफिनेशन, अपर लिमिट और मैक्सिमम लिमिट, ये चीज़ें हम देखेंगे। देखो क्या होता है कि ये हमारा होल है, ये ये हमारा ये ये शाफ्ट होगी एक तरीके, ये मार्कर है, आपको दिख रहा होगा, हम मान लेते हैं कि ये होल है, ठीक है, ये शाफ्ट है, इसमें ये असेंबल हो रहा है इस तरीके से, ठीक है। ये चीज़ें ये चीज़ें हमें सीखनी है बस, और बहुत ज़रूरी है ये पाइपलाइन के लिए। देखो यहाँ पे क्या है, होल है, तो होल में क्या करेंगे भाई, यहाँ पे देखो ये आपका जैसे मान लो कि ये ये कोई होल है, तो यहाँ पे इस तरीके से ये बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से हम बेस लाइन मानेंगे, तो मान लो ये बेस लाइन है अपनी, इसकी होल की बेस लाइन से लेके यहाँ तक, यहाँ तक ये यहाँ तक ये वाली जो लाइन गई है, ठीक है, इसको हम बोलेंगे मिनिमम साइज, मिनिमम साइज बोलेंगे या फिर लोअर लिमिट बोलेंगे इसकी, यहाँ तक इसकी लिमिट है, लोअर लिमिट, ठीक है। मैक्सिमम साइज क्या होगा, यहाँ से ये ऊपर वाली जो लाइन दिख रही है आपको, यहाँ पे मैक्सिमम साइज बोलेंगे बेस लाइन से, तो ये बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे, मैक्सिमम साइज या फिर अपर लिमिट बोलेंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब देखो शाफ्ट भी और होल भी, ये चीज़ होगी। अब देखो मैं यहाँ पे आपको चीज़ बता दूँ, अपर लिमिट और maximum limit, maximum permissible size of a dimension, ठीक है। मैक्सिमम परमिसिबल साइज मतलब जैसे मान लो कि मैं आपको एक एग्जांपल बता दूं, देखो मैक्सिमम परमिसिबल साइज, जैसे मान लो मैं आपको डेफिनेशन आपको बोर्ड पे दिख रही होगी किसकी, अपर लिमिट और मैक्सिमम लिमिट की। तो मैक्सिमम परमिसिबल साइज आपको देखना है, तो हमारा देखो 20, जैसे मान लो कि 20 का साइज है हमारा, डायमीटर कितना है 20 का, इस होल का डायमीटर 20 का माना, और यहाँ पे हम मैक्सिमम परमिसिबल साइज देखेंगे भाई 0.05 तक ही होना चाहिए कुल मिला के, इससे ज़्यादा हम नहीं होगा, ठीक है। इसकी अधिकतम सीमा जो है, जितना अनुमेय कर सकते हैं, इसको परमिसिबल कर सकते हैं, वो 0.05 तक ही कर सकते हैं इसको, 20 प्लस 0.05, ठीक है, इस तरीके से। तो इसको हम मैक्सिमम परमिसिबल साइज या फिर मैक्सिमम अपर लिमिट बोलेंगे, अपर लिमिट या फिर इसको मिनिमम मैक्सिमम मैक्सिमम लिमिट बोलेंगे, ठीक है। लोअर लिमिट में क्या आता है, minimum permissible size of a dimension. जैसे मान लो कि अपना जैसे कोई भी डायमीटर 20 का है, जिसमें हम क्या क्या अलाउंस दे सकते हैं, माइनस में कितना जा सकते हैं, हम माइनस में जा सकते हैं zero point zero zero three तक, इतना हम माइनस में जा सकते हैं, इससे हम ज़्यादा कम तक माइनस में नहीं जा पाएंगे, ठीक है। तो ये एक परमिसेबल हो गया, इतना हम अनुमेय कर सकते हैं इसको, ठीक है। इसकी अधिकतम सीमा इतनी है, इससे ज़्यादा हो नहीं सकती, अगर इससे ज़्यादा हो गया तो ये काम का नहीं रहेगा, प्रोडक्ट हमारा ख़राब हो जाएगा, ठीक है। ये ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई। अब clearance की बात आती है, दूसरा एक डेफिनेशन है clearance, जो कि बोर्ड पे आपको दिख रहा होगा clearance क्या होता है वो हम देख लेते हैं, एक डेफिनेशन देख लेते हैं। clearance में क्या होता है, clearance की डेफिनेशन देखो, the difference between the size of a hole and shaft which are assembled together. तो difference between the hole and shaft, difference क्या है भाई, होल एंड शाफ्ट, जैसे ये होल है ये शाफ्ट है, एक दूसरे में क्या है, असेंबल हो रहे हैं, ठीक है, असेंबल हो रहे हैं। तो इसके बाद असेंबल करके ये देखो रोटेट भी कर रहा है, तो क्यों रोटेट कर रहा है, क्योंकि इसके अंदर clearance है 0.01 की या फिर 0.02 की जो भी है clearance है इसके अंदर, जिससे ये इसके अंदर घूम रहा है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई, समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या होता है clearance में, clearance की कंडीशन में क्या होता है, नोट लिख लेना, clearance की कंडीशन में होल का साइज होता है वो बड़ा होता है as compare to shaft, shaft का साइज छोटा होता है, शाफ्ट का साइज स्मॉलर होता है और होल का साइज होता है वो बिगर होता है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई, ये तो हो गया clearance. अब interference आती है, interference में क्या होता है, interference में क्या होता है भाई कि शाफ्ट का साइज होता है बिगर, बड़ा होता है, होल का साइज छोटा होता है, ठीक है। वैसे जो नॉर्मल कंडीशन होती है वो यही होती है कि होल का साइज़ हम बड़ा लेंगे और शाफ्ट का साइज़ हम छोटा लेंगे, ये ये होता है। लेकिन अगर interference की डेफिनेशन देखी जाए, interference क्या होता है, तो interference में क्या होता है, शाफ्ट होती है हमारी बड़ी हो जाती है, होल का साइज छोटा हो जाता है, तो interference होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट डेफिनेशन देखेंगे, uper Diavation और lower Diavation. तो uper Diavation क्या होता है भाई, देखो uper Diavation क्या होता है, हम बेसिक साइज कंपेयरिंग करेंगे, जीरो लाइन से अगर हम करेंगे तो हम बेसिक साइज मानेंगे उसको और मैक्सिमम लिमिट, ठीक है। तो the algebraic difference between, algebraic difference होता है, ठीक है। अपर लिमिट हम देखेंगे सबसे पहले, यह क्या होता है, this is the algebraic difference between two basic size and upper limit, ठीक है। अपर लिमिट कहाँ होगी भाई, ये ये हमारी अपर लिमिट वाली वो है लाइन है, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक बेसिक साइज से ये हो गया अपर लिमिट, ठीक है। तो हमारा बेसिक साइज कहाँ से कंसिडर करेंगे, ये जीरो लाइन से, जो कि जीरो लाइन आपको दिख रही होगी, ये लाइन आपको खिंच रही है जीरो लाइन, तो जीरो लाइन से लेके और अपर लिमिट, ठीक है, जीरो लाइन से लेके अपर लिमिट, तो कितना क्या हो जाएगा भाई, यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा, जो कि मैंने देखो ये दिखाया है यहाँ पे, देखो इस तरीके से, जो कि यहाँ पे भी दिखाया है, ठीक है, ये देखो दिख रहा है ना, यहाँ पे भी दिखा है, तो ये हो जाएगी आपकी अपर DIAVATION, ठीक है। अब lower Diavation देखिए, lower Diavation की डेफिनेशन क्या होगी, this is the algebraic difference between two basic size and lower limit, जो कि देखो बेसिक साइज मैंने यहाँ से कंसीडर करूंगा, ठीक है, और लोअर लिमिट मैं यहाँ से कंसीडर, जो यहाँ से लेके यहाँ तक की लोअर लिमिट होगी तो लोअर लिमिट वाली लाइन यही तो होगी लोअर लिमिट वाली लाइन, तो ये वाली जो ये है ना, ये वाली डिस्टेंस, ये आपको दिखेगी lower Diavation, जो कि देखो ये दिख रहा है आपको यहाँ से लेके ये, ठीक है, lower Diavation. तो ये चीज़ें हो गई। अब फंडामेंटल DIAVATION आता है एक अगली नेक्स्ट जो डेफिनेशन है फंडामेंटल DIAVATION। फंडामेंटल DIAVATION की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा आपका, देखिए this is the DIAVATION either upper और lower Diavation, मतलब ये एक या तो हमारी अपर DIAVATION हो सकती है या फिर lower Diavation हो सकती है, जो कि जीरो लाइन से नियरेस्ट हो। मैं फिर से कह रहा हूँ, this is the DIAVATION either the upper और lower DIAVATION which is nearest one to zero line from either hole on shaft. Hole and shaft से जीरो लाइन से कुछ भी, अब या तो अपर DIAVATION हो सकती है या फिर lower Diavation. DIAVATION तो हमने पढ़ लिया है, ठीक है, या तो अपर DIAVATION हो सकती है या फिर lower Diavation होती है। हम इसको कंसीडर करेंगे जीरो लाइन से, तो जीरो लाइन से नियरेस्ट जो भी DIAVATION होगी उसको हम मानेंगे क्या, फंडामेंटल DIAVATION, ठीक है। अब देखो जैसे अब जैसे देखो मैंने आपको दे दिया दो डायमेंशन दे दी, ठीक है, माइनस में ही दे दी, ठीक है, ये तीस हो गई, ये अट्ठाईस हो गई। मैंने मान लो कि ये तीस ले लिया यहाँ तक, उल्टा लिख लिया है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ। देखो भाई मैंने देखो दो डायमेंशन ले ली, माइनस में ले ली, ठीक है, एक तो तीस तीस ले ली माइनस में और एक ले ली अट्ठाईस। तो मैं यहाँ से लेके यहाँ से मैं अगर तीस करूँगा तो यहाँ तक ले लूँगा तीस, ठीक है, मान लो यहाँ तक तीस माइनस में और अट्ठाईस यहाँ तक ले लूँगा, ठीक है। तो सबसे नियरेस्ट जो भी होगी, ठीक है, वो होगी अपनी फंडामेंटल, जो अट्ठाईस आंसर इसका हो जाएगा। और फंडामेंटल डायमेंशन पूछा जाएगा तो अट्ठाईस ट्वेंटी एट है इसका आंसर हो जाएगा फंडामेंटल DIAVATION का, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर हुई। कुछ डेफिनेशन मैंने आपको क्या क्या करा दी, अपर लिमिट लोअर लिमिट करा दी, ठीक है, और clearance करा दिया, interference करा दिया, DIAVATION करा दिया, uper Diavation lower Diavation होगा फंडामेंटल DIAVATION, ठीक है। ये कुछ डेफिनेशन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी ये शाफ्ट होती है, ये होल होती है, जितना भी इसके अंदर जो भी आपको दिख रहा है डेफिनेशन, जो भी upper DIAVATION lower DIAVATION maximum size और टॉलरेंस, ऐसे सेम टू सेम इसमें होता है, ठीक है, वही बात इसमें होती है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, अलग अलग कुछ नहीं होता, ठीक है। बस असेंबल इसको करते हैं शाफ्ट को और होल को, जो कि ध्यान रखना है आपको। शाफ्ट बड़ा कब होता है, clearance के साइज में शाफ्ट छोटा होता है, और interference के साथ interference की कंडीशन आएगी तो शाफ्ट का साइज बड़ा हो जाएगा, होल का साइज छोटा हो जाएगा, इस तरीके से हो जाता है। चलिए, तो वीडियो कैसा लगा भाई, समझ में आया होगा, I hope आपको समझ में आई होंगी चीज़ें। और मैं नेक्स्ट वीडियो जैसे आता जाएगा इसके क्वेश्चन भी कराता जाऊंगा, हो सकेगा तो, ठीक है।
और नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे क्या clearance के बारे में, वो सॉरी इंटर उसके बारे में देखेंगे टॉलरेंस के बारे में, यूनिलैटरल और बाइलेटरल टॉलरेंस जो भी बाकी है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, ठीक है सभी लोग।